सर आप जब सिखाते हो ना तब सब समझ में आता है, बट घर पे जाते हैं और भूल जाते हैं सर। मतलब समझ में नहीं आता कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करें। क्या आप लोग भी यही प्रॉब्लम से जूझ रहे हो, यही प्रॉब्लम की वजह से परेशान हो? Yes, so this is the problem which is faced by so many students who are preparing for competitive exams like NEET, JEE, CET and other subject, other exams. तो इस वीडियो में मैं अभिजीत पेशकर Physics Forum के इस प्लेटफॉर्म से आपको कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जिससे जो कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हो वो आपको ज्यादा समय तक याद रहे। यूजुअली हम बहुत सारे लेक्चर्स करते हैं क्लास में, टीचर्स भी बहुत बढ़िया सिखाते हैं। इंडिया में बेस्ट से बेस्ट टीचर है, छोटे से गांव से लेके बड़े शहर तक हर यूट्यूब चैनल पे बेस्ट टीचर्स पढ़ाते हैं। हर टीचर का हमें समझ में आता है। प्रॉब्लम तब आता है जब हम वो घर पे खुद से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और क्लिक नहीं होता कि आगे क्या करें, या जो कॉन्सेप्ट सुबह सिखाया वो शाम को याद नहीं रहता, तो क्या करें सर? तो सबसे पहले एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा मैं आपको। मुझे बताओ, अगर किसी दीवार में हमें एक खीला होता है ना, खीला, उसको ठोकना है तो किस तरीके से हम करते हैं? तो सबसे पहले हम खीला लेते हैं दीवार को और एक जोर से हथौड़ी मारते हैं, फर्स्ट शॉट जिसको बोलते हैं। बट मेरा क्वेश्चन आपको यह है, एक शॉट मारने के बाद हम रुक जाते हैं क्या? नहीं, हम उस खीले को दो बार, तीन बार, चार बार और फिर आखिरी में धीरे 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 और आखिरी में दो, दो जब तक वो पूरे दीवार में घुस नहीं जाता तब तक उसको वो हथौड़ी से हम इंपल्स देते रहते हैं। क्या होता है उससे? उससे वो जो खीला है वो दीवार में अच्छी तरीके से फिट हो जाता है। तो यही चीज हमें कॉन्सेप्ट के साथ करनी है। पहला जो शॉट होता है वो आपका टीचर आपके दिमाग में वो कॉन्सेप्ट डालने के लिए करता है। जो क्लास में टीचर अपना परफॉर्मेंस देता है तो टीचर वो कॉन्सेप्ट एक शॉट में आपके दिमाग में डालने की कोशिश करता है। बट बच्चों, शाम तक वो खिला लूज होके नीचे गिर जाता है। तो आपको क्या करना है? तो आपको घर पे जाके उस कॉन्सेप्ट को फिर से दो तीन बार जोर से हथौड़ी मारनी है। तो क्या होगा, वो कॉन्सेप्ट दिमाग में फिट हो जाएगा एकदम परफेक्टली। वो कॉन्सेप्ट आपको उस दिन को, उस रात को, अगले दिन सुबह तक याद रहेगा। फिर अगले दिन एक हथौड़ी से उसको कॉन्सेप्ट को और एक बार रिवाइज करो, थोड़ा और कॉन्सेप्ट मजबूत हो गया। थोड़ा दो चार दिन के बाद और एक हथौड़ी से और उसको मजबूत करो और एक बार रिवाइज करो, फिर से वो क्वेश्चन को सॉल्व करो, फिर से वो मजबूत हो जाएगा। और एक हफ्ते के बाद डायरेक्ट दो तीन हफ्ते के बाद फिर से रिवाइज करो, एक महीने के बाद फिर से रिवाइज करो, और एग्जाम जब पास में आती तो रिविजन का ये जो सिलसिला है वो कंटिन्यू रखो। चलो और एक एग्जाम्पल आपको मैं बोलता हूं। नई गाड़ी लेते हैं, गाड़ी चलाते हैं मस्त पैकी, आपने देखा है नई नई गाड़ी खड्डे से लेके जाओ या खराब रास्ते से लेके जाओ, कुछ भी आवाज नहीं आता, एकदम स्मूथ मक्खन, ऐसा लगता है क्या शॉकअप से। और एक ख्याल मेरे दिमाग में भी आता है कि ये गाड़ी को ना मैं ऐसे ही रखूंगा, बिल्कुल ऐसे एकदम पुरानी गाड़ी जैसी खड़खड़ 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 करती थी, वैसे इस गाड़ी की हालत नहीं होने दूंगा। दो दिन चले जाते हैं, चार दिन, दस दिन, एक महीना, फिर कहीं से तो आवाज आना शुरू होता है, खड़खड़ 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 खड़। हम बोलते हैं कोई बात नहीं, इतना सा तो आवाज है। कुछ महीनों के बाद एक नट निकल के गिर जाता है, फिर आवाज थोड़ा बढ़ जाता है। अगर हमने तभी भी इग्नोर किया, एक साल के बाद आपकी गाड़ी का कबाड़ हो जाता है और हर एक पुर्जा वाइब्रेट करके आवाज करने लगता है। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए आप लोग क्या करते हो, आपके पिताजी क्या करते हैं, बोलते हैं बेटा जा गाड़ी को सर्विसिंग को डाल के आ। हर तीन महीने के बाद एक सर्विसिंग जरूरी है। क्यों? एक, एक डिवाइस, एक गाड़ी की हम इतनी केयर ले सकते हैं, तो हमारा दिमाग, ये भी तो एक इंजन है, बदलो। मी असं केलं की बदलायचं, ठीक है, है ना, वो भी तो एक इंजन है। तो उस इंजन का मेंटेनेंस कब करोगे आप लोग? सर ये मेंटेनेंस कैसे करने का? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है पता है? नया नया कॉन्सेप्ट सीखा है, आपको लगता है ये कॉन्सेप्ट इतना अच्छा समझा है, जो भी आपके टीचर्स है बेस्ट सिखाया है मेरे टीचर में, और मुझे नहीं लगता मैं कभी भूलूंगा इस कॉन्सेप्ट को। रिलैक्स। और आप क्या करते हो, बस आपको लगता है हो गया, रिलैक्स हो गए आप। बट जैसे गाड़ी के नट और बोल्ट वाइब्रेट कर करके, झटके खा खा के, आगे जैसे हम जर्नी में आगे जाते हैं, गाड़ी का जो स्पीडोमीटर है जब वो जैसे वो रीडिंग बढ़ते जाती है, वैसे वैसे एक एक नट नीचे गिर के गिर जाता है और फिर गाड़ी के पार्ट्स वाइब्रेट करते हैं और गाड़ी का कबाड़ा हो जाता है। वैसे ही आज जो CONCEPTS आप पढ़ रहे हो उसमें से एक दिन के बाद, दो दिन के बाद धीरे धीरे एक एक कॉन्सेप्ट नीचे गिर जाता है। और फिर हम क्या करते हैं, वापस रास्ते में जाते हैं और सर लोगों को बोलते हैं, सर वो चैप्टर जब आपने सिखाया था बहुत अच्छे से हुआ था, अभी याद ही नहीं आ रहा है कुछ। अरे सारे नट बोल्ट नीचे गिर गए भाई, कैसे याद रहेगा? तो करना क्या है, रोज मेंटेनेंस करना पड़ेगा दिमाग का, या फिर हफ्ते में एक बार करना पड़ेगा मेंटेनेंस। कितना कुछ सीखा है हमने, सोचो सेवेंथ स्टैंडर्ड से आज तक कितना कुछ सीखा है, कितने चैप्टर सीखे हैं, कितने ट्रिक्स सीखे हैं, कितने फॉर्मूले सीखे हैं। क्या आज उतने ही अच्छे तरीके से आपको याद है? बिल्कुल नहीं। तो क्या करना पड़ेगा, रोज जो कॉन्सेप्ट आपको सिखाते हैं, जिस दिन सिखाया उस दिन घर पे आने का, सॉल्व करने का, अगले दिन फिर से उसको पढ़ने का, सात दिन के बाद फिर से पढ़ने का, महीने के बाद फिर से पढ़ने का, फिर रैंडमली कभी तो एक दिन पढ़ने का। इसके लिए छोटी सी नोटबुक बनाओ, छोटे पॉकेट नोट्स बनाओ, चिट्ठियां बनाओ, जेब में रखो, खाना खाते वक्त, चलते वक्त, ड्राइव करते वक्त, अगर पीछे बैक सीट पे बैठे हो तब पढ़ो, पढ़ना शुरू कंटिन्यू रखो, उसको स्टॉप मत होने दो। और देखो आपके जो कॉन्सेप्ट जो नीचे नट बोल्ट के जैसे गिर जाते हैं, 101% आप खुद में इंप्रूवमेंट देखोगे। ठीक है? सो बच्चों, जो आपका प्रॉब्लम है, सर मैं क्या करूं सर, मुझे लगता है कि शायद मेरे को नहीं जमने वाला, यार मैं क्लास चेंज करके देखता हूं, यार कितने बार सोचूं मैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। सिंपल सोल्यूशन है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आपको एक मेरा खुद का एक्सपीरियंस बोलता हूं, मैं पिछले 10-11 साल से फिजिक्स पढ़ा रहा हूं। आपको एक बात बोलूं, जो चीजें मैंने इलेवन ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से की थी वो मुझे अभी भी याद है, बट इलेवन ट्वेल्थ में जो CONCEPTS मैंने छोड़ दिए थे अभी कभी कभी मैं वो भूल जाता हूं, क्योंकि उसकी बार बार रिपेयरिंग नहीं हुई ना। पता है आपको, एक कॉन्सेप्ट है ऑप्टिक्स में, वो मैंने ट्वेल्थ में पूरा स्किप कर दिया था। उसके बाद मैं इंजीनियरिंग में गया, वहां इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पढ़ा, ऑप्टिक्स का कोई कुछ कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा। और एकदम जब मैं सिखाता हूं तो मुझे ऐसे उतना अच्छे से नहीं याद रहता जितना अच्छे से मुझे मैकेनिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड मैग्नेटिज्म या फिर इलेक्ट्रिसिटी, ईएमआई, एसी, जिसमें मैंने इंजीनियरिंग की है, 4 साल वही चीज बार बार की, उसमें मैं जबरदस्त सॉल्व याद मेमोरी मेरी रहती है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी, अगर आपको क्लास में जो सिखाया है, और और, और एक चीज मैं बोलना भूल जाऊंगा, एक सवाल होता है बहुत बच्चों का कि सर आप क्लास में सॉल्व करते हो तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आता है, घर पे खुद से सॉल्व करना ही नहीं आता सर। भाई ये तो बहुत क्लासिक क्वेश्चन है जिसका सोल्यूशन काफी आसान है। सबसे पहले एक चीज, क्लास में आप ये टीचर आपको मदद करने को है, उनका ब्रेन यूज हो रहा है वो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। दूसरी चीज, सचिन तेंदुलकर की बैटिंग देख के हम सचिन तेंदुलकर जैसे नहीं मार सकते, विराट कोहली जैसे या कोई भी एक बॉलर है, फास्ट बॉलर है, उसकी बॉलिंग देख के हम उसके जैसे बॉलिंग नहीं कर सकते, कितना भी देख लो। या विश्वनाथन आनंद है, उसका चेस खेलना देख लो, बहुत हजारों उसके मैचेस देख लो, आप उसके जैसे नहीं सोच पाओगे। तो कोई भी टीचर जो ऑनलाइन टीचर है, ऑफलाइन टीचर है, वो हजार क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाएगा आपको, आप नहीं कर पाओगे एक भी क्वेश्चन जब तक आप हाथ में पेन लेके एक क्वेश्चन को दो दो तीन तीन बार ट्राई नहीं करोगे। ये मेरी बात याद रखो बच्चों, जब तक आप खुद से दो तीन बार फेल नहीं होंगे, जब तक आप क्या गलत कर रहे हो ये आपको समझ में नहीं आएगा, जब तक आप बिना डरे बिना रुके कोशिश करना बंद नहीं करोगे, बंद कोशिश जारी रखोगे, बस तभी आपको आने वाला है। तो मेरा एडवाइस आप लोगों को ये है, रुको मत, खुद को कंपेयर मत करो। क्लासरूम में आप अलग होते हो, घर पे अलग होते हो, घर पे हेल्प करने वाला कोई नहीं होता है। करो ना, दो तीन बार ट्राई करो, एक घंटे में होने दो, दस बारह क्वेश्चन होने दो, पांच क्वेश्चन होने दो, बट कुछ तो सीखोगे। गिरोगे फिर उठोगे, लड़ोगे तभी जीतोगे। तो बच्चों, ये सिंपल एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जिसको हमने आज डिस्कस किया। आई होप आपको इस वीडियो से बहुत हेल्प हो। Physics Forum से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। अगर आप यहां तक वीडियो देख रहे हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना जरूर कंसिडर करो। अपना टेलीग्राम पे चैनल भी है, वहां ज्वाइन हो जाओ। Physics Forum का ऐप डाउनलोड करके आप चैट सेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस, डीपीपीज, पीपीटीज या पीडीएफ वहां से आपको मिलते रहेंगे। सो बॉयज एंड गर्ल्स, फिर से एक बार आपके जर्नी के लिए all the best. May God bless you with all the success you dream of. Thank you so much. Bye.